हुआ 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 है आप सभी का हमारे यूटूब चैनल जेयर्टूरियल्स में ठीक है तो आज का जो हमारा टॉपिक है वो है डिफरेंस बिट्विक अलकें अलकीन एंड अलकाइन ओकी प्रिवेस कुछ लेक्चर्स में हमने देखा थे अपने चरूण से विडियो अगर देखा हो का फिर्वेस विडियो तो उसमें लोग ने देखा था कि हाइड्रो कार्बंस क्या होता है टाके तो हाइड्रो कार्बंस में हम लोग ने एक चीज़ श्टड़ी किया था डाले कि आज जो हमें पढ़ना है वो भी यही तीनों डॉ के बीच का distinguish between, that is difference between, तो कभी-कभी exams में कुछ ऐसे questions frame हो जाता है, हो सकता है, तीनों तो chances पूछने का कम है, कि आपको तीनों पूछ सकता है, कि difference between, alkene का भी बोलो, alkene का भी बोलो, and alkane का भी बोलो, तो ऐसा possible तो मेरे साब से नहीं है, कोई भी आपको दो इसमें से पूछ सकता है, या तो alkene and alkane का भी सकता है, chances इसकर ज्यादा होता है, तो हम क्या करेंगे, आज मैं आपके सामने क्या लेखिया हूँ, ये तीनों का one by one में क्या गरूमा, point-wise आपको, एक tabular form में, distinguish between आपको में करके लिखा हूँआ, तो जैसा कि आप screen पे देख सकते हो, यहाँ पे और इसको समझनी कोशिश करते हैं, तो पहले जो column है, आप देख सकते हो, alkane का है, second column alkane का है, third column alkane का है, तो ये तीन column wise हम लोगे distribution कर रखा है, तो पहला, alkane का first point हम लोगे distinguish करते है, तो पहला जो है, hydrocarbons containing single bond only, तो आपको एक चीज़ पता ही होगा, कि alkane अगर है, तो alkane में single bond होता है, वोही first point हम लोगे sense की चीख सब करें, तो alkane's में होता है, तो contains at least one double bond, तो इसमें क्या होता है, double bond होता है, एक चीज़ा आपको यागन होता है, alkane में single bond, alkane में double bond होता हैнps होता है, और और वही saturated compound obviously हमने जब previous video में हम लोग ने पढ़ा था कि यह saturated क्यों है क्योंकि saturated hydrocarbons वो ही हो सकता है जिनके अंदर single bond हो तो obviously हमारा alkyl जो है वो single bond से बना हो है that's why it comes under the saturated hydrocarbons okay वैसे second बात करें हम लोग लोग का second point तो they are unsaturated compound हम लोग ने discuss किया था previously कि अगर एक से ज़्यादा bond होते है hydrocarbons में तो वो आता है unsaturated hydrocarbons के category में तो यहां पर आप देख सकते हो कि alkyl जो है alkyl के अंदर क्या दे रखा है double bond है that's why it comes under the saturated hydrocarbons वोही same लाब होगा alkynes पे भी alkynes के अंदर पर triple bond है more than one bond है तो इसके लिए वो भी आ जाता है आपका third point के अंदर that is they are unsaturated compounds या फिर hydrocarbons लाब बोल सकते हो तो यह होगा दो points ठीक है बाप करें हम लों third points के इसके तो third point होता इसका general formula ठीक है तो general formula जो है कि cn, n is the number of atoms जितना हम लोग elements दालने माने हैं ठीक है बो रहेगा हमारा n तो cn, h2, n plus 2 ठीक है हम लोग जितना भी n is equal to डालेंगे उसके इसाब से हम लोगो जो result है यह मिलेगा general formula of alkynes के बाप करें तो उसका general formula होता है cn, h2, n ठीक है cn, h2, n रहता है इसमें भी हम अपना number of atoms को change करके हम लोग लोग है बना सकते हैं alkynes के group का और third बात करें alkynes का general formula होता है cn, h2, n minus 2 ठीक है मतब इसमें हम लोगो ने 2 hydrogen और कम कर दिये क्योंकि यह triple bond है यहापके cn, h2, n minus 2 हो जाएगा alkynes का general formula नेक्स्ट निया हमारा 4th point उसकी बाद करें हुआ तो वह है less reactive because only single bonds are present तो इसका एक point निया है अब आपने first point में पढ़ा कि it is made up up only single bond तो single bond के वज़े से क्या होता है जब किसी और चीस से react जब करता है किसी और element हो गया, compounds जब react करता है तो इनका जो reactive जो period होता है वो less होता है और जो reaction होता है काफी slow भी होता है तो इसके लिए हम लोग in short क्या बोल सेते हैं कि जितने भी alcanes होते हैं वो क्या होते हैं less reactive होते हैं बहुत गम react करते हैं किसी से, किसी और element से बात करें हम तो alkenes के case में, fourth point वही है, that is more reactive than alkenes जो alkenes होता है, वो alkenes से ज़्यादा reactive होते हैं क्योंकि due to the presence of double bond यहांपे double bond होता है, because of double bond क्या होता है, उसको break करना जो होता है वो और easy हो जाता है इसके लिए वो क्या होता है, वो आराम से react कर पाता है किसी और compound के साथ अब होई अब बात करें alkenes के case में, तो alkenes क्या होगा, it is more reactive than alkenes है alkenes तो होगा होगा होगा, क्योंकि उसके अंदर क्या है, triple bond है, तो triple bond होने के वज़े से वो और जल्दी breakdown होगा और और जल्दी वो किसी और compound या फिर element के साथ react कर पालगा, तो हम लोग बोल सकते हैं इन शॉट, fourth point कि alkenes वो कम react करता है, less reactive है, alkenes अलकेल से ज़्यादा react करता है, ठीके, and alkenes वो alkenes से भी ज़्यादा reactive है, ठीके, बात करें fifth point की, that is, fifth point जो है आपका alkenes के case में आप substitution reaction मतलब alkenes अगantal reaction आगर करता भी, तो कुण सा reaction करेगा? substitution reaction, यहाँ पर क्या होता है, substitution होता है, किसी और element के साथ combine होता है, इसके पास आपके combining होता है, ठीके substitution reaction, alkenes के अगर हो सकता यह बात कर दो, है लोग अलगी हिंज का 5th point, इसमें इडिशन रियक्शन होता है, कि की अलगी हिंज क्या कारता है किसी और elemet के साथ add होता है। औरppo रॉक्ष Left reaction कारता है उसके साथ, और कुछ और compound या पे बनाता है तो इसलेक शोकान है हमको ईडिशन रियक्शन तो अलकेन्स थी case में क्या होता है? addition reaction होता है बात करें अलकाइन्स थी case में तो अलकाइन्स में भी same because of ripple bond वहां पर क्या हो रहा है? किसी और element के साथ वो plus हो रहा है and हो रहा है वहां पर चाके और एक नया compound या फिर element जो एको create करता है इसके लिए उसमें भी क्या हो रहा है? same addition reaction होता है या फिर वह favor करता है और last में एक्जांपल हम देखेंगे अलकेन, अलकेन और अलकाइन किया तो अलकेन का अगर एक्जांपल के बात करो अगर हम जो carbon है हमारा C1 लेंगे यहां पर तो हमारा CH4 that is methane बन सकता है लेकिन हमने यहां पर लेकर रखा हुआ आपको ethane बता हुआ आप structure formula देख सकते हो तो ethane जो है that is C2H6 होता है ethane तो इसका structure formula दो carbon देख सकते हो side में 3 हीदर hydrogen 3 हीदर hydrogen तो total 6 हो गया C2H6 is nothing but your ethane अलकेन की बात करें तो उसमें क्या हो जाएगा double bond आ जाएगा तो यहां पर क्या हो गया? double bond आप देख सकते हो संब वोhoी चीज मेंने यहां पर single bond से क्या हो रहा है double bond हो रहा है तो double bond होने के वज़े से क्या हो गया है यहां पर hydrogen atom जो होते है hydrogen जो- Qelement ही हो और थर्ड काहते है कि अलकाइन की अगर बढ़ करें तो अलकाइन है और एक बांड बढ़ जाएगा और विकॉस आप बांड वहां पे आपके एक-एक हाइड्रोजन और कम हो जाएगे तो totally आप देख सकते हो C triple bond C है और side side में सिर एक-एक हाइड्रोजन है क्यों कि हाइड्रोजन ने क्या कि आप बना दिया तो उसको हमें बोल सकते है इथाइलीन या फिर इथाइन भी बोल सकते है उसको तो वह हमारा बन गया अलकाइन का एक गुरूब और वह dernière से बहुत सरे examples है अबरे जैसे अगर इथेन है इथएन है इताम है वहाँ जोन गुरूब नए T,बी इसे हम नमबर ओफ कार्बन बढ़ते चलेंगे तो हमें क्या मिलेगा different different compounds यहां होंगे, depends करता है कि हम कितना number of carbons को यहां पे रख रहें, तो यह था एक basic representation जिसमें आपको सीखने मिला यहां पे, कि alcan, alkies और alkyns यह तीनों के बीच में एक normal difference क्या है यहां पे, तो यहां पे आपको बहुत चीज देखने मिल गई है, I hope आपको यह बिखुली समझ में होगा, आपको समझ में आगया होगा, तो आजका वीडियो देखने के लिए, thank you. क्यी झाई कि उरस वाजने करता है।